क्या आपको पता है कि एक कुटा ऐसा भी है जो कभी नहीं भाउखता क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे खतरना कि एक्सिदेंट कवर कहा हुआ था इस वीडियो मैं आपको ऐसे ही रैंड़म फैक्ट के बार में बताने वाला हूँ इसलिए इस वीडियो के skip मत किजेगा आप में इसे जालाते लोग email का पर्योग जरूर करते होंगे या कभी ना कभी जरूर किया होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे पहला email किसने और का भेजा था बिजनेस इंसेडर के मुताविक email invent करने का स्तरे रे थॉंसलिंसन को जाता है और उन्होंने उनीस से कैतर में सबसे पहला email खुद को ही भेजा था उनके मुताविक उन्होंने email को randomly कुछ टाइप कर दिया था वो keyboard के पहली line Q-W-E-R-T-Y-U-L-O-P थी अगर मैं आपसे पूछू कि क्या कोई मरा हुए इंसान कभी घुड़ दोड़ जीत सकता है तो सहाइद आप सोचोगे कि ये कितना stupid सवाल है लेकिन आपको जानकर आस्टरी होगा कि 4 जून 1923 को फ्रेंक के हेज नाप की एक जौकी ने मरीत होने के बावजूद भी अपनी आकरी रेस जीत ली दरसल उन्हें रेस के दोरान ही heart attack आया था और उनकी तदकाल मरीती हो गई थी पर उनका घुड़ा लागादार दोड़ता रहा और रेस में अवल आया इस तरह फ्रेंक मरीत होकर भी रेस जीतने वाले दुनिया के एक मातरी इंसान बन गए एक न्यूबॉर्ण बेबी जब रोता है तो उसके आँकों से आंसु नहीं निकलते ऐसा उसके पैदा होने के 2-3 हपतों तक हो सकता है क्योंकि उस समय तक उसकी लेकरिमल ग्लेंड यानि की आसु की गरंती विक्सित नहीं होती फैक्टरमर 17 यूरेनेस ग्रह पर सिर्फ दो मौसम होते हैं सर्थी और गर्मी प्रते एक मौसम 42 सालों तक रहता है फैक्टरमर 16 अमेरिका के ट्रॉफिकल फॉरेस्ट में मिलने वाला ये बंदर दुनिया के सबसे चोटा बंदर है इसका वज़न केवल 113.3 ग्राम होता है फैक्टरमर 15 यूं तो अल्फाबेट A इंग्लिस का one of the most common used alphabet है लेकिन क्या आप बता सकते हैं जब हम नम्मर्स को इंग्लिस में लिखना सुरू करते हैं जैसे 1,2,3 तो किस नम्मर को लिखने में पहली बार अल्फाबेट A का प्रियोग करना बढ़ता है वो नम्मर है 1000 जी हाँ, 1000 में पहली बार अल्फाबेट A का यूज होता है वन से लेकर 999 तक किसी वी नम्मर को लिखने में एक ही जरूरत नहीं बढ़ती एक मनुस्य का बच्चा चार महिने की उम्र तक नमक और चीर्णी का टेस्ट नहीं कर पाता आइसलेंड एक मातर ऐसा देस है जिसके पास खुद की आर्मी नहीं है एक सैंटिफिक रिसर्च के अनुसार कहा जाता है कि जब कभी एक इनसान दूसरे इनसान को जूट बोलता है या फिर सच को छुपा कर घुमा फिरा कर बात करता है तब उस इनसान की नाक गर्म हो जाती है यदि किसी मनुस्त का डिने को पूरा खोल दिया जाए तो वह इतना लंबा हो जाएगा कि उससे हम सूरज से प्लूटो और फिर प्लूटो से सूरज की नूरी नाप सकते हैं अगर मैं आपसे पूछू कि एक पृत्वी की आयू कितनी है तो आप बोलोगी कि ये क्या मजाग है लेकिन मैं आपको बता दूं कि पृत्वी की आयू चार से पांच बिलियन साल है दुनिया का सबसे पूराना जीवित व्रिक्ष कैलिफॉनिया में है जो 4843 वर्स पूराना है और दुनिया का सबसे उंचा पेड़ भी यही है और उसकी उंचाई 379 फीट है एक हाथी पानी की गंद को 4.5 किलोमेटर की दूरी से सुंग सकता है यह सारे गेन जो आज दुनिया भर के अरवों लोग खेलते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि यह सब इंडिया में ही बनी थी आपको पता है कि पुराने जवाने में आपमियों को फोटो खेचवाने के लिए 8 घंटे तक बिना हिले बैठे रहना पड़ता था आप ब्लू होल के बारे में तो जानते ही होंगे यह असल में एक गुफा होता है अभी आप जो अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यह पानी के अंदर है यह 130 मिटर लंबी और 6 मिटर गहरी है यह गुफा एक तरह से गोताखरों के लिए मौत का कुणा है इस गुफा में ना जानी ये नामक जील में हाई मात्रा में फॉस्फारिक एसीट पाय जाती है अगर जानवर इस जील का पानी पी लेते हैं तो उनकी तवच्छा और आखें जल्ले लगती है जिसके करण वो मर जाते है फैक्ट नमर 3 पस्मी घाड पर एक जंगल है जिसे यदि अब रात को द जगमगाता है पस्मी घाड पर एक दूडला फिनोमेना होता है जिसकी वज़े से साल के कुछ हफते यहां रात को जंगल चमकता हुआ दिखता है दरसल यह बायो लुमिनिसेट फंगस की विज़ा से होता है जो रात को चमकता है बायो लुमिनिसेट फंगस पेड़ बोदो फिर दूर जागी रहे जो कि अब तक किसी भी कार एक्सिडेंट में सबसे दूर सब खेके जाने का वर्ड रिकॉर्ड है इस एक्सिडेंट में उन्हें गंभीत चोटे आई लेकिन एक साल बाद वास फिर से स्वस्थ हो गए आगे बढ़ने से पहले हमारे वीडियो को लाइक आज के लिए बस इतना ही आसा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको इन में से कौन सा सबसे अच्छा लगा मुझे नीचे कॉमेंट में जरूर बताईएगा